हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताऊंगी जिसे Ayurvedic Painkiller कहते हैं। ये Painkiller आपके लिए बहुत अच्छी होगी। इस Painkiller को बनाने के लिए हमें चाहिए एक ठो कुमड़ा जो बहुत ज़्यादा पक्का हो और जिसका रंग लाल जैसे दिखाई दे, बहुत ऑरेंज रंग में दिखने लगे जैसे कमड़ा कुमड़ा, वैसा ही हमको कुमड़ा लेना है एक ठो। और अब इसको छीलना है। छील हम इसको छील रहे हैं, छील छील रहे हैं सारा कुमड़ा को छील लेते हैं। एकमात्र कुमड़ा से, सिर्फ एक एक कुमड़ा से ही आपकी पेन Painkiller दवा बन जाएगी और किसी दूसरी चीज़ की आवश्यकता नहीं होगी। अभी तो मैंने कुमड़ा छील लिया है, अब इसे मैं कद्दूकस कर रही हूँ। इस तरह से आप कद्दूकस कर लीजिए पूरे कुमड़ा को, मोटा मोटा, भले मोटा मोटा कद्दूकस कर सकते हैं आप इसको, अथवा आप इसके पतले पतले टुकड़े करके भी सुखा सकते हैं, क्योंकि इसको सुखाना है धूप में, बिल्कुल सुखाना है इसको, मॉइस्चराइज इसमें बिल्कुल भी ना रहे। मैंने पूरे कुमड़ा को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे धूप में सुखाना है, दो या तीन दिन में सूख सूख जाएगा पूरा। आ, पूरा सूखने के बाद आगे क्या करना है या आपको मैं बताती हूँ।
देखिए अब ये हमारा कुमड़ा तीन दिन हो गया, बिल्कुल सूख चुका है अच्छी तरह से। अब इसको आगे की कार्रवाई करनी है। अब इसको हमको जलाकर भस्म करनी है। जलाना है पीतल के बर्तन में। ये सूख के बहुत थोड़ा सा हो गया है, इसलिए मैंने एक पीतल की कटोरी ली है और इस पीतल की कटोरी में अभी सारा डाल दे रहे हैं। पीतल कटोरी में डाल दिया है। अब इसको गैस पे चढ़ाना है। अब फ्लेम को ऑन कर रही हूँ मैं। अब इस पर थोड़े मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको रख दे रही हूँ। रख के इसको एक छोटी छन्नी से ढक दे रही हूँ, अच्छी तरह से ढक दे रही हूँ। इसको रख दिया और ऊपर से छन्नी ढक दी है। अब इसमें अंदर से धीरे धीरे जलने लगेगा और इसमें धुआं निकलेगी। आपको दिखाती हूँ थोड़ी देर में, देखिए क्या होता। देखिए अभी धुआं उसमें उठने लगी है और ये बहुत ज़ोरों पर उठ रही है अभी धीरे धीरे। हो सकता है आपको कैमरा दिखाई ना देता हो, लेकिन अभी बहुत ज़ोर के धुआं उठ रही है। इसका मतलब ये भीतर से जल रहा है। और जब ये धुआं निकलना बंद हो जाएगा बिल्कुल, तब समझ लीजिए ये जल चुका है, तब इसको फ्लेम बंद कर दीजिएगा।
देखिए अब इसमें धुआं निकलना बंद हो गया है। अब थोड़ा ठंडा होने के बाद में
मैं इसको उघाड़ के देख रही हूँ। ये देखिए, ये पूरा जल चुका है, कोयला के जैसे हो गया है। अब इसको ठंडा हो जाता है। ठंडा होने के बाद में इसको मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे।
अब ये स्वांग शीतल हो चुका है, अर्थात अपने आप ठंडा हो गया है। एक घंटा बीत गई है। अब हम इसको मिक्सी के जार में डाल के पीसेंगे। देखिए कोयला की तरह ये अब हो गया है, एकदम काला और एकदम ठंडा हो गया। अब इसको मिक्सी के जार में जार में डाल दें। अब इसको पीसेंगे। ये अब मैंने पीस लिया इसको। अब इसको कटोरे में निकाल रहे हैं एक बार। ये बिल्कुल पाउडर बन गया है। अब ये पाउडर को एक डिब्बा में रख दीजिए स्टोर कर। मैं आपको बता रही हूँ इसको यूज में कैसे लेना है। एक खुराक एक खुराक का मैं आपको बता रही हूँ। तो ये एक ग्राम के करीब एक ग्राम के करीब मैंने ये भस्म ले ली है और इसमें दो ग्राम सौंठ डालेंगे, सौंठ का पाउडर। इसमें दो ग्राम सौंठ का पाउडर डालूंगी, अर्थात इसके इससे दुगना। देखिए इससे दुगना प्राय हो गया, ये भस्म से दुगना सौंठ का पाउडर है। अब इन तीनों को मिला देते हैं और तीनों को मिला करके ये इसकी एक खुराक होती है। इसको तीनों को मिला करके अर्थात आप इसकी आधी चम्मच, ये तीनों को मिलाकर छोटी वाली एक चम्मच हो गई है। ये छोटी चम्मच एक हो गई है, एकदम चाय चम्मच, एकदम छोटी वाली चम्मच एक चम्मच हो गई है। ये इतना पाउडर आप एक खुराक में लीजिएगा गर्म पानी के साथ में। इसको फाँक के ऊपर से गर्म पानी पी लीजिए, बस आपका तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ शंका हो तो आप मेरे को कमेंट करके लिख सकते हैं, मैं आपका जवाब अवश्य दूंगी।